हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है Institute time में। आज हम अपनी क्लास को कंटिन्यू करेंगे और देखेंगे कि हमारे मौलिक अधिकारों को किस तरह तरह से हमारे संविधान में वर्णित किया गया है। हमने विगत कुछ क्लासों में हमारे संविधान में वर्णित विभिन्न भागों को डिस्कस किया है। हमने नागरिकता को डिस्कस किया है, नागरिकता अर्जन के तरीकों को डिस्कस किया है। और उससे पहले हमारी पहली क्लास हुई थी प्रस्तावना से संबंधित। तो हमने अपनी प्रस्तावना, भारतीय संविधान की प्रस्तावना या प्रेम्बल को डिस्कस किया है। हमारी कल क्लास मौलिक अधिकारों से स्टार्ट हुई थी तथा हमने कल दो मौलिक अधिकारों को डिस्कस भी किया था। आज हम क्लास को कंटिन्यू करते हैं और देखते हैं कि हमारा तीसरा मौलिक अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार क्या है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यदि हम देखते हैं कि हमारे संविधान में छह मौलिक अधिकारों में कौन-कौन से मौलिक अधिकार भारतीय नागरिकों को दिए गए हैं, कौन-कौन से विदेशियों को भी दिए गए हैं, चलिए इसे समझते हैं और देखें, देखते हैं कि क्या भारतीय संविधान में व्यवस्था की गई है अन्य अधिकारों की। तो हमारा तीसरा मौलिक अधिकार है शोषण के विरुद्ध अधिकार। अनुच्छेद 23 से अनुच्छेद 24, 23 और 24 हमारे शोषण के विरुद्ध अधिकार के बारे में चर्चा करते हैं। तो संविधान के अनुच्छेद 23 में कहा गया है कि मानव दुर्व्यापार, ह्यूमन ट्रैफिकिंग, बेगार या बलात्श्रम, फोर्स लेबरिंग को निषेध किया गया है अनुच्छेद 23 के तहत। तथा वहीं अनुच्छेद 24 की बात करें तो उसमें बाल श्रम को अवैध घोषित किया है। तथा अनुच्छेद 23 को और अधिक मजबूत बनाने के लिए अनुच्छेद 35 के अंतर्गत दंड देने की शक्ति भी प्रदान की गई है। मानव दुर्व्यापार, ह्यूमन ट्रैफिकिंग, बलात्श्रम को कानूनी संरक्षण प्रदान करने के लिए समय-समय पर विभिन्न अधिनियम और कानून बनाए गए हैं। जैसे कि हम देखते हैं न्यूनतम मजदूरी अधिनियम 1948, बंधुआ मजदूर प्रणाली उन्मूलन अधिनियम 1976, लड़कियों के साथ स्त्री अनैतिक, इनके साथ अनैतिक व्यापार दमन अधिनियम 1986 को संसद द्वारा पारित करके अनुच्छेद 23 को फोर्सफुली या अधिक मजबूत मजबूत तरीके से हमारे संविधान में वर्णित किया गया है। वही अनुच्छेद चौबीस चौबीस देखें तो यह बाल श्रम की बात करता है। इसमें कहा गया है कि चौदह वर्ष से कम आयु के बालकों से किसी कारखाने, खान आदि में काम नहीं लिया जाएगा। भाई आप अल्प आयु के हैं। किसी भी मानव के विकास में उसकी प्रारंभिक विकास अवस्था तक उसकी सोच के विकास के लिए, उसके शारीरिक विकास के लिए, मानसिक विकास के लिए आवश्यक है। वह वहाँ क्या देखता है, उस उम्र में क्या सीखता है, यह अनिवार्य है कि वह आने वाले भविष्य में कैसा होगा। इसी को ध्यान में रखते हुए हमारे संविधान निर्माताओं ने अनुच्छेद 24 में बाल श्रम को अवैध घोषित किया तथा उन्होंने कहा कि 14 वर्ष से कम आयु के बालकों को कारखानों में, खानों में उनसे काम नहीं लिया जाएगा, क्योंकि कम आयु के बालकों से कारखाने कारखानों में काम लेने से या अन्य प्रकार के कठोर श्रम कठोर श्रम लेने से उनका स्वाभाविक विकास रुक जाएगा। फिर जो विकास की नॉर्मल एक फ्रिक्वेंट प्रोसेस है कि आप कुछ खुद से विकास करते हैं, कुछ आप समाज से सीखते हैं, आपकी मानसिकता, आपका शारीरिक विकास इन इन सारी बातों पर निर्भर है। और यदि किसी बालक से कम आयु में इस तरीके से काम कराया जाएगा, उससे पारिश्रमिक, कम पारिश्रमिक में अधिक काम लिया जाएगा, तो आप समझ सकते हैं कि उसका विकास कहीं ना कहीं मानसिक स्तर पर, शारीरिक स्तर पर अवरोध के साथ होगा, जिसके कारण शायद उसमें अनैतिक अवगुण उत्पन्न हो जाएं। जो उसके नैतिक मूल्य होते हैं किसी व्यक्ति के लिए, वह पूर्ण तरीके से विकसित ना हो पाए। तो इसे संरक्षण प्रदान करने के लिए अनुच्छेद 24 का हमारे संविधान में वर्णन किया गया है। चलिए देखें यदि हमारा अगला मौलिक अधिकार, तो हमारा चौथा मौलिक अधिकार है धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, right to freedom of religion. तो हमारे संविधान में अनुच्छेद 25 से लेकर 28 तक धर्म की स्वतंत्रता की बात की गई है।
हमारा देश एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है। यह किसी भी धर्म को राजकीय संरक्षण प्रदान नहीं करता। पर यदि हम बात करते हैं धर्मनिरपेक्ष की, तो इसका मतलब है कि वह प्रत्येक धर्म को मानने वा, उसको मानने वालों को स्वतंत्रता प्रदान करता है कि आप अपने तरीके से अपने धर्म को मान सकते हैं। आप स्वतंत्र हैं कि आपके धर्म को मानने के लिए, उसे लागू करने के लिए जो भी तरीके हैं आप उसे उपयोग करने के लिए स्वतंत्र हैं। तो इसी के तहत अनुच्छेद 25 से 28 तक right to freedom of religion की बात की है। चलिए देखते हैं अनुच्छेद 25 क्या कहता है। अनुच्छेद 25 में है कि अंतःकरण की स्वतंत्रता, फ्रीडम ऑफ कंसाइंस, ये होती क्या है। तो यदि हम देखें इसे कि किसी भी धर्म को बिना किसी बाधा के साथ मानने, आचरण करने और प्रचार करने का सभी व्यक्ति को समान अधिकार है। उसके धर्म के को विकसित करने के लिए, अपने धर्म के विकास करने के लिए प्रत्येक नागरिक स्वतंत्र है। उसके तहत उसे दो अधिकार दिए गए हैं, अंतःकरण की स्वतंत्रता तथा धर्म को अबाध रूप से मानने, आचरण तथा प्रचार करने की स्वतंत्रता। यह अनुच्छेद 25 के तहत हमें स्वतंत्रताएँ दी गई हैं। यदि हम अनुच्छेद 25 को थोड़ा सा डिटेल से देखें तो यह हमें समझाता है कि क्या होगा, कि भाई अंतःकरण की स्वतंत्रता क्या होगी, धर्म की स्वतंत्रता के अंदर क्या-क्या आना चाहिए। तो यदि इसे हम डिटेल से देखें तो भी इसमें कहा गया है कि सार्वजनिक व्यवस्था, सदाचार एवं जनता के स्वास्थ्य के हित के बारे में इस पर चर्चा की गई है, इसमें चर्चा की गई है। इसका मतलब है कि भाई धर्म के नाम पर ऐसा कोई कार्य नहीं किया जाएगा जो सार्वजनिक व्यवस्था, सदाचार एवं जनता के स्वास्थ्य को के विरुद्ध हो, को अवरोध, अवरोधित करे। भाई आप धर्म के नाम पर मानव बलि दे रहे हैं, शिशु हत्या कर रहे हैं, आप छुआछूत की भावना का विकास को, को विकसित करने में मदद कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये सार्वजनिक व्यवस्था, सामाजिक व्यवस्था को प्रभावित करेगा।
इसी के तहत है कि भाई धर्म किसी राज्य आज किसी भी कोई भी राज्य धार्मिक आचरण से संबंधित गैर धार्मिक पक्ष, भाई गैर धार्मिक पक्ष की बात करते हैं तो धार्मिक हो गया, धार्मिक, वित्तीय, राजनीतिक पक्ष पे कानून बना सकता है उस स्तर तक जिससे कि आपकी धर्म की स्वतंत्रता का हनन ना हो। साथ ही हमारा संविधान स्वतंत्रता तो दे रहा है, साथ ही वह व्यवस्था कर रहा है कि भाई ऐसा ना हो कि आप ध-, आप, आप धर्म के नाम पर कुछ कुप्रथाएं या कुरीतियां, अंधविश्वास विकसित करें। तो अनुच्छेद 25 के तहत ही प्रावधान किया गया है कि हमारा, हमारा संविधान राज्य समय-समय पर समाज कल्याण एवं सुधार से संबंधित कानून बनाकर सामाजिक कुरीतियों और अंधविश्वासों का उन्मूलन करेगा, उन्हें कम, कम करने के लिए व्यवस्था करेगा। सती इसी का परिणाम है कि हम देख सकते हैं कि सती प्रथा, सती प्रथा हो गई, देवदासी प्रथा का कहीं ना कहीं आज समाज में अस्तित्व नहीं मिलता है। अनुच्छेद 26 की बात करते हैं तो यह है कि धार्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता। कोई भी धार्मिक कार्य है आप उसे अबाध रूप से मान सकते हैं, उसके प्रबंध, उस, उसे व्यवस्थित रूप से चलाने के लिए प्रबंधन मैनेजमेंट की व्यवस्था भी कर सकते हैं। तो अनुच्छेद 26 में कहा गया है कि यह भाई लोक व्यवस्था, सदाचार और स्वास्थ्य के अधीन रहते हुए प्रत्येक धार्मिक संप्रदाय को कुछ स्वतंत्रताएं दी गई हैं कि वह क्या-क्या कर सकता है। तो वह है कि कोई भी संस्थान की स्थापना कर सकता है जो उसके धर्म के निर्माण के लिए आवश्यक हो तथा उसे वित्त पोषित वित्त पोषण प्रदान कर सकता है या उसके उसके, उसके इस वित्त के व्यवस्था के लिए अरेंजमेंट कर सकता है। अपने धार्मिक, अपने धर्म से संबंधित धार-, धार्मिक कार्यों को प्रबंधित कर सकता है, उसे मैनेज कर सकता है। उसके तहत वह संपत्ति का अर्जन, संपत्ति खरीद सकता है या उसका मालिक बन सकता है, स्वामित्व प्रा-, प्राप्त कर सकता है। तो वही अनुच्छेद 26 में धार्मिक कार्यों के प्रबंध, भाई कोई भी धर्म है उसके विकास के लिए भी स्थान की आवश्यकता होगी, कुछ नियमों की आवश्यकता होगी, जमीन की आवश्यकता होगी, पैसों की आवश्यकता होगी। तो उसी को अनुच्छेद 25 को अधिक सुदृढ़, सुदृढ़ता प्रदान करने के लिए, अधिक शक्ति, अधिक, अ, शक्ति प्रदान करने के लिए, व्यवस्था, उसे व्यवस्थित ढंग से चलाने के लिए अनुच्छेद 26 का अनु-, को अनुबंधित किया गया है। अनुच्छेद 27 है कि किसी विशिष्ट धर्म की अभिव्यक्ति के लिए करों के पेमेंट के बारे में स्वतंत्रता।
टैक्सेस के बारे में, payment of taxes for promotion of any particular particular religion, कि भाई आपका कोई धर्म है, मेरा कोई धर्म है, भाई इसको हमें कहीं ना कहीं इसे विकसित करने के लिए, इसे विकसित करने के लिए वित्त की आवश्यकता होने वाली है। तो अनुच्छेद 27 यह अनुबंधित करता है कि किसी भी व्यक्ति को ऐसा कर देने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता जिसकी आय को किसी विशेष धर्म या धर्म, धार्मिक संप्रदाय, किसी संस्था की वृद्धि और विकास के लिए व्यय किया जाता है। ट्रस्ट समझें आप कि कोई ट्रस्ट बना है किसी मंदिर मस्जिद के नाम पर, तो उसके लिए जो पैसा आ रहा है तो उस पर सरकार ने व्यवस्था की है कि इस आय पर कोई कर आरोपित नहीं किया जाए, उसे बाध्य नहीं किया जाएगा। हाँ देखिए, कर और शुल्क में अंतर है यहाँ पे कि भाई कर तो नहीं लिया जाए, कोई शुल्क, भाई कोई भी संस्था किसी धार्मिक संस्था को राज्य संरक्षण प्रदान करता है, कहीं ना कहीं उसे विकसित करने के लिए राज्य मदद करता है, तो उसे अधिकार है कि वह उस धर्म से संबंधित लोगों से शुल्क ले सकता है। तथा अनुच्छेद 25 को या फिर धर्म की स्वतंत्रता को अधिक मजबूती देने के लिए अनुच्छेद 28 में वर्णित किया गया है कि भाई आप धार्मिक शिक्षा और धार्मिक उपासना के लिए कुछ संस्थानों की, संस्थानों को स्थापित कर सकते हैं। कुछ शिक्षा संस्थानों में धार्मिक शिक्षा, उपासना में उपस्थित होने के बारे में आप अनुबंध कर सकते हैं, आप नियम बना सकते हैं। तो इसमें है कि भाई कोई शिक्षण संस्थान है तो उसमें कोई धार्मिक शिक्षा की, धार्मिक शिक्षा की व्यवस्था नहीं की जाएगी यदि वह सरकार के खर्च पर पोषित है। यदि उस, उसकी व्यवस्था सरकार के द्वारा की जाती है, उसे वित्त पोषण सरकार के द्वारा प्रदान किया जाता है, तो उसमें कोई भी धार्मिक शिक्षा का प्रचार नहीं किया जाएगा उस संस्था पर। यदि आपने कोई शिक्षक संस्थान है या वह उसका ट्रस्ट है, उसकी स्थापना की गई है, किसी ट्रस्ट की स्थापना की गई है संस्थान के लिए, तो भाई उस संस्थान में धार्मिक शिक्षा देने और उसमें अनुबंधित है कि धार्मिक शिक्षा देना अनिवार्य है, तो उसमें धार्मिक शिक्षा दी जा सकती है।
चाहे वह सरकार के द्वारा पोषित भी हो। भाई जैसे कि आ, कोई संस्था है, कोई विश्वविद्यालय है, वहाँ पे वही शास्त्री की शास्त्री की शिक्षा दी जा रही है, वहाँ पर धार्मिक विकास के लिए शिक्षा देना अनिवार्य है। हम गुरुकुल देखते हैं, हम मदरसे देखते हैं, तो यह कहीं ना कहीं इनमें धार्मिक शिक्षा धार्मिक शिक्षा भी दी जाती है। तो यहाँ पे अनुबंध किया गया है कि हाँ वह स्वतंत्र हैं, यदि उन्हें राज्य का पोषण भी प्राप्त है और वहाँ पे धार्मिक शिक्षा देना अनिवार्य है तो वह यह व्यवस्था कर सकते हैं। तथा इसी के तहत अनुबंधित किया गया है कि कि राज्य पोषित, राज्य निधि से पोषित किसी भी संस्था पर विद्यार्थी को धार्मिक शिक्षा मानने के लिए या उसमें भाग लेने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता। मतलब कोई भी संस्था जो राज्य द्वारा पोषित है तो उसमें पढ़ने वाले या फिर उस उसमें रहने वाले किसी व्यक्ति को बाध्य नहीं किया जाएगा कि आप इस शिक्षा को इस शिक्षा को मानें या उसमें भाग लें। तो ऐसे व्यक्तियों को जिन्हें जबरन या जिन्हें बाध्यकारी रूप से धार्मिक शिक्षा मानने के लिए मजबूर किया जाएगा तो उन्हें संरक्षण प्रदान किया गया है अनुच्छेद 28 के तहत। तो ये हमने देख लिया कि हमारा, हमारे मौलिक अधिकार धर्म की स्वतंत्रता के अंतर्गत क्या क्या आता है। हमारा अगला मौलिक अधिकार है संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार। अनुच्छेद 29 और 30 व्यवस्था करते हैं कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट्स की बात करते हैं। यदि हम देखें तो हमारे हमारे भारत में अलग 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 संस्कृति को मानने वाले लोग रहते हैं। तो हमारे संविधान निर्माताओं ने इस पर इस इस पर ध्यान रखते हुए विभिन्न संस्कृतियों को तथा उनसे संबंधित शिक्षाओं को मजबूती प्रदान करने के लिए कुछ अधिकार दिए हैं, अधिकार प्रदान किए। उसी की व्यवस्था, उसी के लिए अनुबंध अनुच्छेद 29 और 30 में किए गए हैं। तो अनुच्छेद 29 कहता है कि अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण, protection of interest of minorities. भाई कोई अल्पसंख्यक है तो उसे अधिकार दिया गया है कि वह अपनी भाषा, संस्कृति या लिपि को बनाए रखने के लिए स्वतंत्र है।
पर यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि सिर्फ निम्न तीन आधारों पर ही, यदि वह अल्पसंख्यक है, भाषा के आधार पर वह माइनॉरिटीज़ रखता है अपने समुदाय में, या संस्कृति के आधार पर या लिपि के आधार पर, इन तीन आधारों पर ही, केवल और केवल तीन आधारों पर ही उसे स्वतंत्रता प्राप्त है। तथा राज्य को, राज्य को भी यह, रा, राज्य को भी यह अनुबंधित किया गया है, यह राज्य द्वारा संचालित शिक्षा संस्थानों को अनुच्छेद उनतीस के तहत अनुबंधित किया गया है कि वह भाषा, धर्म, जाति और वंश के आधार पर किसी व्यक्ति को वंचित नहीं कर सकता। ये देखिए कि यह अल्पसंख्यक वर्गों के बारे की संरक्षण के बारे में बात की गई है, तो ये सारी बातें उन्हीं के लिए घोषित, उन्हीं के लिए लागू, लागू होंगी, उन्हीं पर लागू होंगी। तो अनुच्छेद उनतीस में हम समझ चुके हैं कि अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण, भाई उन्हें भाषा, लिपि, संस्कृति के आधार पर उन्हें संरक्षण दिया गया है कि वह इसके विकास के लिए कार्य कर सकते हैं, तथा अन्य है कि वह उन्हें भाषा, धर्म, जाति, वंश के ना, के नाम पर उन्हें किसी भी शिक्षा संस्थान में प्रवेश के लिए वर्जित नहीं किया जा सकता। अनुच्छेद तीस है शिक्षा संस्थाओं को की स्थापना और प्रशासन करने का अल्पसंख्यक वर्गों का अधिकार। तो right to minorities to stabilise and administer of educational institution, कि भाई कोई भी शिक्षा संस्थान है, कोई भी शिक्षा संस्थान है जो अल्पसंख्यक वर्गों के लिए स्थापित किया जाएगा, तो उन्हें यह अधिकार है कि वह वहाँ पर धर्म और भाषा पर आधारित शिक्षा की व्यवस्था कर सकते हैं तथा इसके लिए संस्थान का निर्माण भी कर सकते हैं। तथा इसी पर अनुबंध, अनुबंधित किया गया है कि राज्य भी अल्पसंख्यकों को इस हेतु या इस आधार पर कि वह शिक्षा, वह धर्म और भाषा के आधार पर शिक्षा प्रदान कर रहे हैं, जिस आधार पर उन्हें राज्य निधि से मिलने वाली सहायता से भी वंचित नहीं किया जाएगा। कहीं ना कहीं यह अल्पसंख्यक वर्गों को समाज में मजबूती प्रदान करने के लिए अनुबंध किए गए थे, किए गए हैं। तो यह है हमारी अनुच्छेद उनतीस सौ तीस संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार के बारे में हम चर्चा कर चुके हैं।
देखिए, अनुच्छेद उनतीस और तीस हो चुका है और अनुच्छेद बत्तीस है, तो उससे पहले देखते हैं कि अनुच्छेद इकतीस में क्या था। तो अनुच्छेद इकतीस था कि संपत्ति का अधिकार। अनुच्छेद इकतीस को राइट टू प्रॉपर्टी, जो फिलहाल में अभी निरस्त हो चुका है। तो अनुच्छेद उन्नीस के, अनुच्छेद उन्नीस के फर्स्ट एफ में संपत्ति को प्राप्त करने, बनाए रखने और बेचने का अधिकार था तथा अनुच्छेद इकतीस में प्रावधान किया गया था कि किसी व्यक्ति को विधि के अधिकार के बिना संपत्ति से वंचित नहीं किया जा सकता। तो इस अधिकार पर, इस मूल अधिकार पर समय-समय पर विवाद उत्पन्न होते रहे हैं तथा इस पर संवैधानिक कार्यवाहियाँ तथा न्यायालय में इसके अधिकार को लेकर गहन चर्चा की गई तथा समय तथा 1978 में चवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा इसे अनुच्छेद 31 को निरसित कर दिया गया तथा इसकी व्यवस्था भाग तीन से हटाकर अनुच्छेद 301 में कर दी गई। तो वर्तमान में संपत्ति का अधिकार मौलिक अधिकार न होते हुए कानूनी अधिकार है। चलिए देखते हैं हम हमारे संविधान का सबसे महत्वपूर्ण भाग, सॉरी, हमारे मौलिक अधिकारों का सबसे महत्वपूर्ण भाग संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो इसे ऐसे समझें कि हमारे संविधान निर्माता, संविधान निर्माता में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने इसे संविधान की आत्मा कहा है। संवैधानिक उपचारों के अधिकार को भीमराव अंबेडकर ने संविधान की आत्मा कहा है। वे कुछ इस, इस तरीके से इसे समझ, समझ सकते हैं कि हमें मूल अधिकार दिए गए, पर उन्हें यदि लागू करना है तो कहीं ना कहीं यह संवैधानिक उपचार अत्यंत महत्वपूर्ण हो जाते हैं, क्योंकि भाई किसी भी अधिकार को सिर्फ संविधान में जगह देने से वह सर्व, सार्वजनिक हित के लिए उपयोगी नहीं हो सकता जब तक उसे लागू करने की व्यवस्था न की की जाए। तो अनुच्छेद बत्तीस, अनुच्छेद बत्तीस से पैंतीस में विभिन्न अनुबंधों के तहत संवैधानिक उपचारों के अधिकार को लागू करने की व्यवस्था की गई है।
तथा अनुच्छेद बत्तीस नागरिकों को संवैधानिक उपचारों का अधिकार प्रदान करने की शक्ति देता है। तथा इसी के तहत मूल अधिकारों को न्यायपालिका की सहायता से सुरक्षित रखा जाएगा तथा इसके हनन होने पर प्रत्येक नागरिक को अधिकार है कि वह न्यायालय जा सकता है। तो अनुच्छेद बत्तीस के सब आर्टिकल सब सब क्लॉज टू में देखेंगे तो उसमें है रिट जारी करने की शक्ति। भाई किसी भी व्यक्ति के यदि मौलिक अधिकारों का हनन हो रहा है तो वह न्यायालय जा सकता है तथा यह न्यायालय को भी अधिकार है कि वह विभिन्न आदेशों के द्वारा विभिन्न व्यक्तियों के मौलिक अधिकारों को संरक्षित रखे। तो अनुच्छेद तो इसमें अनुच्छेद बत्तीस के सब क्लॉज टू में कुछ रिटों की बात की गई है, कुछ रिट्स की बात की गई है, ऑर्डर की बात की गई है कि अनुच्छेद बत्तीस के द्वारा सर्वोच्च न्यायालय को तथा 226 के द्वारा उच्च न्यायालय को निम्न पाँच प्रकार की रिट जारी करने का अधिकार है। तो इसी हम देखते हैं कौन कौन सी रिट हैं। तो पहला है बंदी प्रत्यक्षीकरण, हैबियस कॉर्पस। दूसरा है परमादेश, मैंडमस। तीसरा है प्रतिषेध, प्रोहिबिशन। चौथा है उत्प्रेषण, सर्टियोररी। और चौथा है, पांचवा है अधिकार पृच्छा, क्वा वारंटो। देखिए भाई, इनके हिंदी के नाम तो आसान हैं, पर कहीं ना कहीं ये जो इसमें इंग्लिश है, इंग्लिश तो लग नहीं रही। तो ये, ये यह शब्द लैटिन भाषा से संबंधित है। ये सारे के सारे शब्द लैटिन भाषा से हैं। Habeas corpus, mandamus, certiorari, quo warranto, ये सारे लैटिन शब्द हैं। चलिए हम चर्चा करते हैं इन रिटों पर। पहला है बंदी प्रत्यक्षीकरण। तो यदि हम हैबियस कॉर्पस का अर्थ ही समझें तो इसका मतलब है शरीर को प्राप्त करना, शरीर प्राप्त करना। यह अधिकार उन व्यक्तियों को दिया गया है जिन्हें गिरफ्तार कर लिया जाता है, जिन्हें बंदी बनाया जाता है। तो यह अधिकार हमें संरक्षण, यह यह बंदी प्रत्यक्षीकरण उस व्यक्ति को संरक्षण प्रदान करता है कि वह उस अधिकारी को या उस व्यक्ति को आदेश दे सकता है कि गिरफ्तार किए हुए या बंदी बनाए गए व्यक्ति को न्यायालय के समक्ष उपस्थित करे, ताकि न्यायालय जाँच कर कर सके कि किस कारण के कारण के लिए उस व्यक्ति को गिरफ्तार में या बंदी बनाया गया है। यदि उचित कारण नहीं है तो न्यायालय उस व्यक्ति को मुक्त कर देगा।
तो यह बंदी के लिए कि भाई किसी व्यक्ति को जबरन या सही तरीके से बंदी बनाया गया है, उसकी जांच के लिए न्यायालय आदेश पारित कर सकता है, आदेश दे सकता है कि भाई आप कारण बताएं। यदि कारण सही होगा तो न्यायालय उस व्यक्ति को संरक्षण प्रदान करेगा। दूसरा है परमादेश, मैंडमस। परमादेश भाई शब्द ही है परम आदेश। तो इसके तहत है कि जब कोई प्राधिकारी अपने कर्तव्यों के निर्वहन से इनकार करता है तथा जिसके लिए अन्य कोई विधिक उपचार प्राप्त भी ना हो, तो न्यायालय रिट जारी करके उस अधिकारी को आदेश प्रदान, आदेश देता है कि कि आपको वह कार्य करना होगा जिसके लिए आपको अनुबंधित किया गया है और आप उस कार्य के लिए मना नहीं कर सकते। तो यह तो यह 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 शक्ति न्यायालय के पास है कि वह किसी लोक सेवक को, पब्लिक सर्वेंट को आदेश दे सकता है कि आप वह कार्य करने के लिए बाध्य हैं तथा आप उस कार्य को करने से मना नहीं कर सकते। तो यह परम आदेश है, मतलब यह न्यायालय किसी लोक सेवक को ही दे सकता है, किसी सरकारी सरकारी अधिकारी को ही दे सकता है। अगला यदि हम देखें कि अगला हम अगली रिट है प्रतिषेध, प्रोहिबिशन। तो प्रतिषेध का अर्थ है रोकना। यह भी एक न्यायिक रिट है जो वरिष्ठ न्यायालय द्वारा अपने अधीनस्थ न्यायालयों को दी जाती है। इसके तहत यदि कोई अधीनस्थ न्यायालय अपने अधिकार क्षेत्र से बाहर जाकर कार्य करता है या फिर जो सामान्य नियम हैं न्याय के उसके उसके उल्लंघन करते हुए कार्य करता है तो तो वरिष्ठ न्यायालय अधीनस्थ न्यायालय को इस कार्य हेतु, इस कार्य को न करने हेतु रोकता है। अतिक्रमण को, आधिकारिकता के अतिक्रमण को रोकने के लिए वरिष्ठ न्यायालय द्वारा अधीनस्थ न्यायालय के लिए प्रतिषेध रिट जारी की जाती है। चौथा देखें तो वह है उत्प्रेषण, सर्टियोररी। यह भी एक न्यायिक रिट है जो वरिष्ठ न्यायालय द्वारा अधीनस्थ न्यायालय को जारी की जाती है तथा इस रिट में वह वरिष्ठ न्यायालय अधीनस्थ न्यायालय को आदेश देता है कि वह अब अधीनस्थ न्यायालय जिस भी कार्य को अभी कर रहा है, जिस भी बात पर अभी विचार कर रहा है, उसे अपने वरिष्ठ न्यायालय को भेज दे, क्योंकि वह उसके अधिकार से बाहर है, वह प्राकृतिक न्याय के विरुद्ध है। प्रतिषेध और उत्प्रेषण में दोनों में ही कुछ बारीक सा अंतर है कि भाई प्रतिषेध तब जारी किया जाता है कि जब कोई अधीनस्थ न्यायालय अपने अधिकार क्षेत्र से जाकर या उसे जो अधिकार प्राप्त नहीं है उनको लागू करने की कोशिश करता है। वहीं उत्प्रेषण है कि कुछ ऐसे निर्णय अधीनस्थ न्यायालय द्वारा दे दिए गए हैं जो उसके अधिकार में ही नहीं थे या उसको करने के लिए वह उसको अधिकार ही प्राप्त नहीं थे। तो उत्प्रेषण तब, उत्प्रेषण रिट तब जारी की जाएगी कि भाई अधीनस्थ न्यायालय ने कुछ ऐसे, कुछ ऐसी कार्यवाही या सुनवाई कर दी है या निर्णय दे दिए हैं जो कहीं ना कहीं उसके अधिकार क्षेत्र से बाहर थे, तो उक्त कार्यवाही को रद्द करने के लिए उत्प्रेषण को जारी किया जाता है। हमारा पांचवा है अधिकार पृच्छा। अधिकार पृच्छा का यदि हम शाब्दिक अर्थ देखते हैं तो इसका मतलब है आपका अधिकार क्या है। यह रिट कहती है कि किसी व्यक्ति, यह किसी व्यक्ति के विरुद्ध जारी की जाती है जो किसी सार्वजनिक पद को अवैध रूप से धारण किए हो। तो न्यायालय उससे पूछेगा, न्यायालय उसे आदेशित करेगा कि आप बताएँ कि आप किस अधिकार से इस पद को ग्रहण किए हुए हैं। यह, यह अधिकार या यह, यह आदेश उस व्यक्ति को रोकने के लिए जारी किया जाता है जो अपनी शक्ति, शक्ति, शक्ति के अधिकार क्षेत्र से बाहर जाकर कार्य करता है। उस अधिकारी के लिए है कि वह उसका हक नहीं है, उसके अधिकार क्षेत्र में नहीं आता, तब भी वह उस शक्ति का उपयोग करता है। तो न्यायालय उसे यह आदेश देती है कि आप बताएँ कि आप किस, भाई आप किस आदेश के तहत या आप किस शक्ति के द्वारा इस कार्य के लिए अनुबंधित हैं। तथा अधिकार पृच्छा के तहत ही न्यायालय उस व्यक्ति को उसके पद से हटा सकती है तथा उस पद को रिक्त भी घोषित कर सकती है।
तो दोस्तों, आज हमने सारे, हमने दो लेक्चरों में हमारे सारे मौलिक अधिकारों को समझ समझ लिया है। आप भी कमेंट बॉक्स में मुझे बताएँ कि कुछ कमी रह गई हो, कहाँ मैं सुधार कर सकता हूँ। तो उसे मैं बिल्कुल आपके सुझावों को बिल्कुल मैं दिमाग में रख कर आने वाले विषयों पर, आने वाले टॉपिकों पर उन, उन्हें लागू करने की कोशिश करूँगा। थोड़ा सा और यदि हम देखते हैं कि भाई हमें मूल अधिकार तो दिए गए हैं, तो कहीं ना कहीं कहा गया कि हम न्यायालय जाने के लिए न्यायालय भी जा सकते हैं इनके, इनको लागू कराने के लिए, पर कुछ ऐसे विषय हैं, कुछ ऐसे ऐसी कुछ स्थितियाँ हैं जहाँ पर मूल अधिकारों को भी सस्पेंड सस्पेंड किया जा सकता है, उन्हें रेस्ट्रिक्ट किया जा सकता है। वही इसे बड़े बड़े दौर, बड़े तौर पे देखें तो हमारे जो राष्ट्रीय आपातकाल हैं आपातकाल हैं, तीन सौ बावन के तहत राष्ट्रीय आपातकाल हो गया, तो उसके तहत राष्ट्रपति को अधिकार है कि वह हमारे उस आपातकाल के दौरान हमारे मूल अधिकारों को निलंबित कर सकता है या सस्पेंड कर सकता है। तथा साथ ही ये अनुच्छेद बत्तीस में तो भाई हमने बात कर ली, कहीं ना कहीं रिट जारी करने की शक्तियाँ हैं न्यायालय को। तैंतीस, चौंतीस और पैंतीस में क्या है, तो इसमें अनुबंधित किया गया है कि जो विशेष सेवाओं में है, जैसे कि हमारे सुरक्षा बल हैं, पुलिस है, इंटेलिजेंसी है, तो इनके कुछ मूल अधिकारों को निर्बंधित कर दिया जाता है। इनके कार्य के सही तरीके से संपादन के लिए उनके मूल अधिकारों को कहीं ना कहीं रिस्ट्रिक्टेड कर दिया जाता है। अनुच्छेद चौंतीस कहता है कि यदि कहीं पर भी किसी क्षेत्र में सेना विधि या मार्शल मार्शल लॉ लागू हो जाता है तो संसद विधि द्वारा मूल अधिकारों पर आरोपित कर सकती है, रिस्ट्रिक्शन लगा सकती है, सस्पेंशन लगा सकती है। तो आज हमने सारे मौलिक लिया है और हम आने वाले आने वाले समय में संविधान को और अच्छे तरीके से समझने वाले हैं। संविधान के विभिन्न भागों को, अनुच्छेदों को समझने की कोशिश करेंगे और मैं अपना पूरा प्रयास करूंगा कि आपको अच्छे से अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करा सकूं और अपने तरीकों में इम्प्रूवमेंट कर सकूं जिससे आपको समझने में आसानी हो।
Thank you for watching my lecture. और यदि आप मुझे टेलीग्राम में फॉलो करना चाहते हैं, वहाँ पे मैं साथ, वहाँ पे मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड करा, पीडीएफ प्रोवाइड कराऊंगा। विभिन्न हमारे जो लेक्चर लिए जा चुके हैं या आने वाले लेक्चरों के लिए पीडीएफ प्रोवाइड कराऊंगा, तो आप मुझे टेलीग्राम चैनल पे फॉलो भी कर सकते हैं। सो थैंक यू दोस्तों for watching my lectures. Thank you.